हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको अपने ही नाप लेके pant की कटिंग बताने वाला हूँ। काफ़ी लोग pant में कहते हैं कि हमारे कान निकल जाते हैं हिप की तरफ से, ये कैसे ठीक करेंगे, तो इसको किस तरीके से कटिंग करें। तो दोस्तों इसमें मैं आपको नाप लेके, खुद का नाप लेके आपको कटिंग दिखाऊंगा। अगर आप लोग कहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो इसकी स्टिचिंग पे भी हो जाएगी, जिसको मैं पहन के भी आपको दिखाऊंगा, आप उसकी फिटिंग खुद चेक कर सकते हो। तो इसके लिए दोस्तों आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आपको ये कटिंग पसंद आ जाए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, यही हमारी मेहनत का फल होता है। तो चलिए दोस्तों, आपको सबसे पहले हम अपना मेजरमेंट लेने का तरीका बताते हैं कि अगर आप खुद से मेजरमेंट लें तो किस तरीके से आप लेंगे। अब दोस्तों खुद से नाप लेने के लिए सबसे पहले तो आपको अपनी हाइट का पता होना चाहिए, क्योंकि खुद नाप लेने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो इंची टेप को ऐसे रख के भी आप लंबाई नाप सकते हो, जहाँ पे इंची टेप जा रहा है, या किसी की हेल्प ले लो। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, नॉर्मल ऐसे छोड़ता हूँ। दोस्तों देखेंगे आप अंगूठे पे छत्तीस इंच आ रहा है, मैं यहाँ पे थर्टी सेवन, मैं झुक भी रहा हूँ ना तो इंची टेप झुक रहा है। ऐसे सीधे खड़े होने के बाद यहाँ पे आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे इंची टेप थर्टी एट के थर्टी सेवन आ रहा है। मैं थर्टी सिक्स इंच की एंकल लेंथ है, तो एंकल लेंथ नहीं मैं फुल ही बनाऊंगा, आपको बनानी हो उस हिसाब से कर लेना। थर्टी सेवन लेंथ रखूंगा मैं अपनी। नीचे की बॉटम दोस्तों नॉर्मल देखिए इस तरीके से नापते हैं, तो यहाँ पर मैं तेरह इंच रख लेता हूँ, ये देखिए तेरह इंच रख लेता हूँ, ठीक है, तेरह इंच। और दोस्तों ये एड़ी होती है ना, यहाँ से भी आप नाप सकते हो जितना आपका आए, तो तेरह इंच मेरे आराम से आएगा। अब दोस्तों देखिए मैंने इस सलवार पजामा पहना है, ये सलवार का घेरा कम है, या तो आप पजामी जीन्स पहन सकते हो, अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको क्या करना है दोस्तों, कम घेरे वाली सलवार हो तभी आप नाप लेना, ना नाप बनने में मुश्किल होती है। यहाँ पे ना इस जगह पे सलवार का घेरा अड़ जाता है। तो मेरी लंबाई हो गई सैंतीस इंच, नीचे की मोरी हो गई तेरह इंच। अब देखिए यहाँ पे थाई, थाई का नाप लेने के लिए ये वाले हिस्से पे आपको ऐसे चिपकाना है और यहाँ पे पहले फिक्स नाप ले लें आप। देखिए बिल्कुल सीधा इंची टेप रखना है। यहाँ पे फिक्स नाप देख रहे हैं दोस्तों कितना है, ट्वेंटी सिक्स इंच। अब आपको कंफर्टेबल कितनी पहननी है वो देख लो। तो मैं यहाँ पर अपनी बना लेता हूँ उनतीस इंच, ये मेरे कंफर्टेबल रहेगी बिल्कुल। तो उनतीस इंच की इसकी थाई हो गई, ठीक है, ध्यान रखना उनतीस इंच इसकी थाई होगी। उसके बाद दोस्तों कमर नापना है, तो कमर को हम देखिए इस तरीके से नापते हैं। मैं भाई से पूछ लेता हूँ कितना नाप आ रहा है, एक बार पहले लगा लेते हैं कितना नाप है भाई बताना। थर्टी सेवन। तो ये हमारा हो गया कमर का नाप। अब दोस्तों जो सबसे मेन नाप है जिससे कान आपके बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, अगर लूज़ पहनेगा कोई तो कान निकलेंगे, लेकिन अगर कान नहीं चाहते तो फिटिंग का नाप लीजिए। कैसे लेना है ध्यान से देखें। ये वाला हिस्सा हमारा हिप का होता है, तो हमें इंची टेप को इस जगह पे इस तरीके से गोलाई में नापना है और ऐसे नापेंगे दोस्तों। कितना आ रहा है हिप हमारे यहाँ देखिए forty five, forty two, sorry forty two hip है। अब इसको यहाँ पे आप लूज़ कर लें जितना आपको कंफर्टेबल पहनना है, ठीक है। ये आपका घेरे के ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना घेरा, तो मैं यहाँ पे फोर्टी एट इंच का घेरा रख लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। मेरे हिसाब से कंफर्टेबल रहेगा मेरे को। और अगर फोर्टी एट में यहाँ कान निकलेंगे तो दोस्तों कान आएंगे, ये आपको अपने हिसाब से रखना है। मान लो आपने फोर्टी एट रखा और कान निकल गए तो नेक्स्ट टाइम आप इसको फोर्टी सिक्स बना सकते हो। कान निकलने का एक ही मात्र रीज़न होता है, होता है आपका घेरे के ऊपर। तो यहाँ पे मैं फोर्टी एट इंच इसका घेरा रख लेता हूँ। तो अब सारे इस जितने भी मेजरमेंट मैंने लिए सारे के सारे मेजरमेंट को मैं एक जगह लिख लेता हूँ और आपको इसकी कटिंग बताता हूँ।
तो यहाँ पे आप ध्यान से इसका मेजरमेंट देखिए, जो मैंने पांच मेजरमेंट लिए थे आपको मैं दिखा देता हूँ। लेंथ यानी कि लंबाई 37 इंच, ये एम बना रखा है, इसको हम नीचे की मोरी कहते हैं, आप बॉटम भी कह सकते हो, 13 इंच। टी बना रखा है यानी कि थाई उनतीस इंच जो मैंने नापी थी फिक्स, नापने के बाद 26 इंच नापी थी फिक्स, फिर मैं तीन ही लूजिंग करके अपना नाप रखा है। ये आपको तैयार नाप लेना हमेशा, आप अपनी तरफ से नाप लेके उसमें प्लस नहीं करेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखें। कमर 37 मैंने अपनी नापी, घेरा 48 इंच का है। तो ये सबसे मेन चीज़ है जिसके ऊपर मैं आपको ये कटिंग दिखा रहा हूँ, बिल्कुल न्यू कटिंग होगी ये दोस्तों। अब देखिए हमें करना क्या है, तो हमने सवा दो मीटर कपड़ा लिया, इसको हमने ऐसे रख के यहाँ पे प्रेस से साफ़ कर लिया और ये वाली साइड में देखिए ओपन साइड हमें अपनी तरफ रखनी है और अंदर का कपड़ा सीधा होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखें। जो प्लेन कपड़ा होता है दोस्तों उसमें सीधा उल्टा तो नहीं होता, लेकिन किसी किसी कपड़े में शाइनिंग की वजह से सीधा उल्टा होता है, तो आपको हमेशा अंदर की तरफ का जो पल्ला होगा ये वाला, ये सीधा रखना है। अब हम उल्टी तरफ हमेशा निशान लगाते हैं, तो एक निशान तो दोस्तों आपको ये सीधा करने के लिए कपड़ा लगाया जाता है, जो मार्जिन टेढ़ा मेढ़ा होता है निकाल देते हैं और इसको हम अंदाजे से ऐसे रख देते हैं। देखिए इतना निकाल के इस तरीके से बस लगा लो, ये कोई फिक्स नहीं होता कि कहाँ तक लगाना है, ये लगा लिया आपने। अब ध्यान से देखना, सबसे पहला जो निशान लगेगा किस जगह पे लगेगा, तो सबसे पहला जो निशान लगेगा दोस्तों, और उस निशान को मैं काटता जाऊंगा। एक इंच ऐसे छोड़ना है, यहाँ पे हम ऊपर बेल्ट लगाते हैं, लास्टिक लगाते हैं, इसलिए हम एक इंच यहाँ पे छोड़ के चलते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखिए 37 लंबाई है, इसको काट देते हैं क्योंकि हमने यहाँ पर 37 का निशान लगा दिया, अब इस नापने की ज़रूरत नहीं होगी। अब इसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, इस निशान को हम करेंगे सीधा। अब जितना आपको फोल्ड के लिए चाहिए उतना निशान रख लें। मैं यहाँ पे तीन इंच का फोल्ड दूंगा तो साढ़े तीन पे निशान लगा रहा हूँ, आधा इंच फोल्ड करके तीन इंच का तैयार आ जाएगा। तो ये निशान हमने लगा दिया। तो यहाँ पे दोस्तों लंबाई का लग चुका। अब दूसरा जो निशान लगेगा दोस्तों वो लगेगा थाई का, याद रखना। पहले आपने ये लगा लिया, अब थाई कहाँ पर आएगी आपकी वो निशान लगाना है। तो थाई वाले मेजरमेंट को कहाँ पर रखना है वो हम बता देते हैं, लेकिन ये थाई का जो मेजरमेंट का निशान लगेगा ये लगेगा आपके आसन वाली जगह पे। और आसन कैसे रखा जाएगा दोस्तों, इसके ऊपर मैंने फुल डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, लेकिन इस साइज़ में मैं आपको बता देता हूँ कि 29 में आपको ये जो लेंथ लेनी है आप इसे सवा ग्यारह या साढ़े ग्यारह पे निशान लगाएंगे। ऐसे ही आप एक इंच छोड़ के यहाँ पर भी इतना ही निशान लगा दें जो यहाँ पर लगाया था। तो ये निशान दोस्तों आपका हो जाएगा थाई वो आसन का, सॉरी ये आपका आसन का हो गया। अब यहीं पे ही देखिए ये वाले निशान से आपको उनतीस इंच जो थाई है ना इसका मेजरमेंट रखना है। कैसे रखना है, उनतीस का जो हाफ करेंगे वो हो जाएगा दोस्तों साढ़े चौदह। इस निशान से साढ़े चौदह ऐसे रख के इंची टेप को यहाँ पे निशान लगा देना है। ये हमारा अब इसका मेजरमेंट लग चुका है, इसको हम काट देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों ये दो निशान जो हमारे लगे हैं, साढ़े चौदह का हाफ होगा यहाँ सवा सात इंच, यहाँ पे हम निशान लगा देते हैं।
और ये जो कटिंग मैं आपको बता रहा हूँ ना, अगर आप इसी तरीके से कटिंग करेंगे तो आपकी pant वगैरह बिल्कुल नहीं घूमेगी। कई लोग क्या करते हैं, किनारे को इस तरीके से रख के काट देते हैं या तार आड़ी टेढ़ी होती है तो दोस्तों pant घूम जाती है। और pant घूमने के रीज़न ये भी होता है कि आप लोग अस्तर बचाते हो। अगर pant में अगर कोई कपड़ा ऐसा है जो घूम सकता है, धोने के बाद आपको लगता है कॉटन का कपड़ा है, वॉश करने के बाद ये घूम जाएगा, तो उसमें आप अस्तर यानी कि लाइनिंग लगाएँ। लाइनिंग लगाने से क्या होता है, pant की गेटअप बहुत प्यारी आती है। तो इस चीज़ का खास तौर पर ध्यान रखें। अब दोस्तों देखिए साढ़े चौदह पर निशान लगा के इसका हाफ सवा सात रख दिया। अब आपको क्या करना है, ध्यान से देखें, इस सेंटर से हमें यहाँ पे नापना है दोस्तों, ये आ रहा है सवा आठ इंच, हमें ऊपर भी सवा आठ का निशान लगाना है। और ये जो निशान लगाते हैं ये लगाते हैं हम क्रीज के लिए, जो हमारी सेंटर क्रीज आती है ना उसके लिए। तो नीचे तक हमें देखिए नाप लेना है, सवा आठ आठ करके निशान लगाना है। ये लग गया और नीचे ये लग गया। उसके बाद दोस्तों सीधा फुट्टा लेंगे, इसको हम इस तरीके से रखेंगे और ये निशान हम ऊपर तक इस तरीके से दोस्तों लगा देंगे, ठीक है। ये निशान हमारा इस तरीके से लग गया पूरा। ये लगने के बाद अब दोस्तों हमें जो निशान लगाना है वो नीचे की बॉटम यानी कि मोहरी का निशान लगाना है, जो कि है तेरह इंच। इसको भी हम कट कर देते हैं, ये निशान भी हमारा लग जाएगा। जो जो कट कर रहा हूँ इस निशान की बाद में ज़रूरत नहीं है, इसलिए पहले से पहले फिक्स कर लें। अब तेरह का आधा हो गया दोस्तों साढ़े छः, साढ़े छः का आधा हो गया सवा तीन, सवा तीन हमें सेंटर लाइन पे रखना है इस तरीके से। एक निशान ये लगाना है, दूसरा निशान साढ़े छः पे लगाना है। ये आपका दोस्तों सेंटर निकल गया। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, ये सेफ फट्टी है, ठीक है, इसकी मदद लेंगे। और ये जो निशान है देखिए यहाँ पे, इस निशान पे आपको ऐसे रखना है और ये निशान पे आपको इस तरीके से नीचे मिला के रखना है। तो ये सेफ फट्टी से ना ऑटोमेटिक सेफ आपकी ले लेगी। तो सेफ फट्टी बहुत ज़रूरी है, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप परचेस करें ऑनलाइन या कैसे भी, इसके बिना कटिंग pant ना करें वरना कटिंग नहीं होगी। अब देखिए दोस्तों इस तरीके से हम निशान लगा रहे हैं, जिससे कि आप देख पाएँ। ये देखिए बेहतरीन निशान हमारा यहाँ लग चुका। अब इसको हम थोड़ा सा इस तरीके से तिरछा कर देते हैं, ये थोड़ा मार्जिन जोड़ने के काम आता है। उसके बाद ये वाली जो साइड होगी नीचे की, इसको हम ऐसे सीधा करेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमारा निशान यहाँ तक है। कई लोग कहते हैं कितना नीचे लेना है, ये अंदाज़ा होता है। आप यहाँ से तकरीबन यहाँ से या यहाँ से, जहाँ से आपको अच्छा लगता है, बिल्कुल जैसे सेपट्टी यहाँ रखी थी इसको ऐसे घुमा लें और देखिए इस तरीके से आपको रख लेना और नीचे वाले निशान से मिलाकर ये लो दोस्तों, ये लग गया निशान हमारा। तो पूरी मार्किंग हमारी हो चुकी है बढ़िया तरीके से। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखें प्लेट कितने इंच पे डालनी है, तो प्लेट यहाँ पे मैं साढ़े चार इंच पे रख लेता हूँ। ये साढ़े चार इंच पे प्लेट हो गई। यहाँ पे हमारा प्लेट का मार्जिन आएगा डेढ़ इंच का, तो डेढ़ का आधा पौना इंच हमें इस लाइन पे रखना है। थोड़ा यहाँ पे देखिए मिट रहा है, शायद आपको नजर ना आए, पौना इंच रखा है और यहाँ पे डेढ़ इंच, ठीक है। इसको हम यहाँ पे मिला देंगे, ध्यान से देखें, ये मिला दिया, इस वाले को हम यहाँ मिला देंगे। ये हमारा यहाँ पे जो है प्लेट डल जाएगी। तो यहाँ पे कितना मार्जिन जा रहा है दोस्तों, ध्यान से देखना, डेढ़ इंच, डेढ़ इंच जा रहा है। अब जो आपको मैं समझाऊंगा कमर के बारे में, इसको ध्यान से समझ लेना दोस्तों। सबसे पहले आपको कमर का नाप ले देखना है कितना है, थर्टी सेवन यानी सैंतीस इंच। सैंतीस को भाग करना है दो जगह, नाप कितना आएगा दोस्तों, साढ़े अठारह, याद रखना साढ़े अठारह। तो हमें यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, साढ़े अठारह का जो हाफ होगा सवा नौ इंच होगा, क्योंकि दो पल्ले है ना, इसलिए हमें यहाँ पे सवा साढ़े अठारह का हाफ रखना है सवा नौ। तो हम इसको इस लाइन से सवा नौ को ऐसे निशान लगाएंगे, ध्यान से देखना, ये निशान लग गया। अब दोस्तों इसके आगे हमें टोटल ढाई इंच इस तरीके से रखना है और ये निशान लगा देना है। ये निशान लगने के बाद अब मैं आपको समझा देता हूँ कि मैंने ढाई इंच एक्स्ट्रा क्यों लिया, क्योंकि हमें आगे की बेल्ट साढ़े अठारह तैयार रखनी है। डेढ़ इंच मार्जिन दोस्तों आपका यहाँ पे जाएगा, आधा इंच हमारा यहाँ पे मार्जिन जाएगा, आधा इंच मार्जिन हमारा यहाँ दबाव में जाएगा। टोटल में ढाई इंच हमारा मार्जिन कम हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ढाई इंच हमने प्लस रखा है, ये बिल्कुल फिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है दोस्तों, हम यहाँ पे लिखेंगे बी यानी कि बेल्ट, आप पूरा भी लिख सकते हैं, साढ़े अठारह ये नाप लिख लें। और पीछे की लास्टिक आपको यहाँ पे कितनी डालनी है दोस्तों, लास्टिक को एल बना दें और साढ़े अट्ठारह हमारी बेल्ट है आगे की, तो तीन इंच कम कर लें और साढ़े पंद्रह इंच की लास्टिक डाल दें। ये फार्मूला इतना बढ़िया कि एक बार में कमर में दोस्तों फिटिंग आ जाएगी, बशर्ते आपका जो नाप हो कमर का बिल्कुल ओके होना चाहिए। अब इसको हम अलग कर देते हैं, यहाँ पे हमारा कमर का भी मेथड खत्म हो गया, ठीक है, ये हमने सब लिख लिया। एक बचा घेरा, ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है इस कटिंग के अंदर। तो मैं जो सिखाता हूँ बिल्कुल दोस्तों, अब ये कटिंग सिखाता हूँ, देखिए इसी तरीके से आपको ये निशान लगाना है। अब ये क्रॉस एरिया होता है, कई लोग कहते हैं कितने पे दोस्तों, देखिए यहाँ से अंदाजे से आप दो इंच का निशान लगा लीजिए, ठीक है। किसी किसी में हम डेढ़ भी लगाते हैं, किसी में एक भी हो जाता है, जिसकी कमर ज़्यादा होती है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन दो इंच लगा लें ज़्यादा। इसको हम नीचे तक ऐसे मिलाएँ, ये निशान लगाएंगे, इसको दोस्तों इस तरीके से हम निशान उठा लेंगे। तो देखिए पूरी मार्किंग बढ़िया हो चुकी है। और ये जो आसन मैंने रखा था दोस्तों, इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है, आप वीडियो देख सकते हैं, नहीं तो आप हमारा ऑनलाइन क्लासेस का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर हम डिटेल में बताते हैं कि हिप के हिसाब से आप आसन कैसे रखेंगे, थाई के हिसाब से कैसे रखेंगे, और सारे फार्मूले के चार्ट भी आपको दिए जाते हैं। अगर कोई भी आप ज्वाइन करना चाहता है व्हाट्सअप क्लासेस, तो ऊपर दिए गए नंबर पर आप हमसे बात करें और ज्वाइन कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, टाइम बचाने के लिए मैंने यहाँ पे इसे कटिंग कर लिया। जो निशान लगाया था बिल्कुल निशान में फिक्स कटिंग करना है, फ्रंट वाला पल्ला, ठीक है, नीचे तक। लेकिन यहाँ से भी हमने लंबाई में कटिंग कर लिया, इधर वाली साइड आपको बिल्कुल भी कटिंग नहीं करनी। फिर हमने यहाँ पे देखिए कट यहाँ पे लगा लिया, वैसा ही सेम कट हमने यहाँ पे लगाए तीन, और बैक साइड में हमने यहाँ पे निशान उठा दिया। अब देखिए हम इससे क्या करेंगे, इसको हम ऐसे फोल्ड करके इसको आगे रखेंगे। और दोस्तों या तो आप इसको इसी तरीके से रख लो या आप इसे घुमा भी सकते हो, ये आपकी अपनी खुद की चॉइस है, लेकिन मैं इसको इसी तरीके से रख लेता हूँ और प्रेस लगा लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, अब हमें क्या करना है, नीचे की साइड से इस तरीके से किनारे से किनारे मिलानी है और इस pant को पूरा अच्छी तरीके से सेम इसी तरीके से दोस्तों खोल लेना है बढ़िया तरीके से। तो ये देखिए किनारे से किनारे हमें मिलानी है और इस तरीके से हम रख लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा बिल्कुल कपड़ा एकदम बढ़िया तरीके से बैठ जाएगा।
अब बैठने के बाद यहाँ पे देखिए, अब मैं जैसे कटिंग सिखाता हूँ ना तो उसमें क्या होता है कि मैं सिंपल एक नाप लेता हूँ। हमारा फ्रंट पल्ला कट गया, बैक पल्ला काटने के लिए हमें कुछ नापने की ज़रूरत ही नहीं होती। तो मैं इसको देखिए इस तरीके से पहले पूरा निशान लगा देता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ, हाँ, आपको दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है, काटूंगा नहीं। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये थाई का हिसाब है, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि फ्रंट पल्ला काटने के बाद मैं किस तरीके से कटिंग करता हूँ, इससे भी मेरी 98% pant सही आती है, 1-2% में थाई हमारी बाहर निकल जाती है। तो देखिए इस तरीके से ये निशान लगाया मैंने फ्रंट वाले पल्ले पे जो कटिंग किया था साइज़ में, ये देखिए साइज़ भी दिखा देता हूँ। यहाँ से 14.5 नापा था हमने, ये देखिए 14.5 आ रहा है। बस यहीं से ही दोस्तों मैं इसको सिंपल ऐसे सीधा फुटा रख देता हूँ ऊपर तक और ये निशान लगा देता हूँ। अभी जो फ्रंट वाला हिस्सा हमने ऐसे कटिंग किया, इसको हम फुट्टा ऐसे रख के ना दोस्तों यहाँ पे निशान लगा लेंगे। ये हमारी फ्रंट की लेंथ हो गई। यहाँ से हम बैक पल्ले को उठा के जो है अपने अपने साइज़ का अकॉर्डिंग कर देते हैं। मैं 2.5 इंच इसको इस तरीके से निशान लगा लेता हूँ और इस निशान से इसको तिरछा करके ऐसे निशान लगा लेता हूँ। तो हमारे यहाँ का बैक पल्ले का इतना साइज़ जो है निशान लग चुका। सेम दोस्तों हम नीचे की तरफ भी निशान लगा लेते हैं, देखिए। और उसके बाद यहाँ पे देखिए इस निशान से, ये हमारा साइज़ वाला निशान है जो हमने देखिए यहाँ 3.25 पे रखा था, यहाँ से हम इसको 1.5 इंच बढ़ा के आपको निशान लगाना है और यहाँ भी आप इसको 1.5 इंच बढ़ा के ऐसे निशान लगाएंगे। इस निशान को हम कर लेंगे इसकी मदद से सीधा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आएंगे तो यहाँ भी आपको 1.5 इंच का निशान लगाना है ऐसे। और अब आती है दोस्तों सेफ पट्टी की मदद। याद रखें आपने सेफ पट्टी को ऐसे करके निशान लगाया था तो इसको भी ऐसे ही निशान लगाएंगे, इधर से निशान नहीं लगाएंगे। इसकी गोलाई ज़्यादा जा रही है, इसकी कम आ रही है। अगर ये चीज़ करेंगे तो ख़राब नहीं होगी pant, लेकिन प्रेस करते टाइम आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो हम इसको देखिए बिल्कुल ऐसे ही रखेंगे नीचे वाले निशान से मिला के। और दोस्तों ये चीज़ मैंने भी बहुत बार में नोटिस करी, मेरी जितनी pant cutting देखेंगे मैं यहाँ पे इसको ऐसे कटिंग करता था, ठीक है, यहाँ पे ऐसे कर दिया करता था। अब देखिए यहाँ का मैं आपको समझा देता हूँ, जैसे यहाँ रख के नीचे मिलाया और मैं इस तरीके से दोस्तों ये देखिए निशान लगा रहा हूँ। तो आप देखेंगे कि हमने जो कटिंग किया उससे एक एक पैर का यहाँ पे फ़र्क आ गया। एक पैर फ़र्क का मतलब है टोटल दोस्तों दो पल्लों में आधा इंच एक इंच का फ़र्क पड़ जाना। इसलिए आप कोई भी शेप से कटिंग करेंगे उसी शेप से पूरे निशान लगने चाहिए। ये छोटी छोटी चीज़ें कैसे आती हैं दोस्तों, ये आपके तजुर्बे यानी कि जैसे वो आता है मतलब जितना आप टाइम लगा देते हो एक्सपीरियंस के ऊपर, भाई से भाई ने बोल दिया मैं अटक रहा था, तो एक्सपीरियंस के ऊपर ये चीज़ें आती हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब ये चीज़ मुझे समझ में आ गई, अब ये बिल्कुल मेरी ओके प्रेस लगेगी। अब यहाँ से हम आधा इंच दोस्तों बढ़ा के कटिंग करेंगे इसको, तो हम इसको यहाँ से गोलाई देते हुए आधा इंच का यहाँ निशान लगा लेंगे। अब दोस्तों हमारे इस पर कटिंग होने पे क्या होता है, हमने यहाँ पे इसको ऐसे कटिंग किया, ऐसे कटिंग करते हुए यहाँ पर आए और यहाँ से हम आधा आधा इंच छोड़ते हुए नीचे इस तरीके से दोस्तों हम पूरी कटिंग कर लेते थे तो हमारी pant कट जाती थी। ये मेरा बहुत ही सिंपल तरीका है जो कि बहुत कारगर रहा है, काफ़ी लोगों को पसंद आता है। लेकिन दोस्तों अब हमने जो एक मेन नाप लिया था अड़तालीस इंच, कौन सा नाप आपको दोबारा दिखा देता हूँ। ये हिप का जो नाप था दोस्तों कि कितना घेरा आपको पहनना है, तो मैंने इस तरीके से नापा था कि पहले तो फिक्स नाप लिया बयालीस इंच, ठीक है। उसके बाद मैंने देख लिया कि अड़तालीस इंच मेरे कंफर्टेबल रहेगा, ये आपको कस्टमर से पूछ लेना है। तो अब दोस्तों इस नाप को हमें रखना है यहाँ पे, तो किस तरीके से रखेंगे, फोर्टी एट नाप है, इसको हम ऐसे कर लेते हैं, ध्यान से देखना जो मैं आपको समझा रहा हूँ। इसके अंदर आपको नापना है, जब ऐसे निशान लगा लें तो ये देखिए यहाँ पे हमारा ये हिस्सा है ना, तो ये हमारा हिप का हिस्सा इधर आएगा, तो हम इसको ऐसे नाप लेते हैं, निशान लगा लेते हैं, आधा इंच का ये दबाव में जाएगा, इधर वाली साइड बिल्कुल बराबर कटेगी, तो आधा इंच का दबाव यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। अब हम सबसे पहले फ्रंट वाले पल्ले को नापेंगे कि फ्रंट पल्ला कितना आ रहा है। दोस्तों फ्रंट पल्ला आ रहा है साढ़े ग्यारह इंच, याद रखना साढ़े ग्यारह, और डबल में है तो हमारा ये हो गया साढ़े ग्यारह, साढ़े ग्यारह, तेईस इंच, तेईस इंच हमारा फ्रंट का नाप हो गया। अब बैक वाले घेरे का नाप कितना होगा, ये घेरा यहाँ नापा जाएगा, याद रखना। अब बैक वाले घेरे का नाप दोस्तों यहाँ पे हम कटिंग करेंगे तो ये हमारा दबाव जाएगा, इसको हम इंची टेप से रख के यहाँ पे नापते हैं दोस्तों, ये कितना आ रहा है हमारा, ये आ रहा है आपका चौदह इंच, चौदह दूनी अट्ठाईस, ये अट्ठाईस नाप हो गया। अब दोस्तों हम इसको प्लस करते हैं, आठ और तीन ग्यारह, एक एक यहाँ पे जाएगा, पाँच, ओ सॉरी दो और दो चार और एक पाँच, कितना घेरा है टोटल तैयार आपका इक्यावन इंच। हमें घेरा कितना चाहिए, अड़तालीस इंच। अब होगा क्या दोस्तों, इस हिसाब से आप कटिंग कर देंगे तो ये आपके बिल्कुल ठीक आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए, ये देख रहे हो ये कान क्रीज जा रही है, तो पजामा है ना लूज, इस तरीके से कान निकल जाते हैं। घेरा ज़्यादा होगा दोस्तों कान निकलेगा, सीधी सी बात है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, इस चीज़ के लिए हमारा घेरा कितना बढ़ गया, अड़ता इक्यावन में से अड़तालीस के तीन इंच का हमारा है घेरा बढ़ के आ गया। तो हम क्या करेंगे, किस तरीके से एडजस्ट करना है, तो दोस्तों फ्रंट वाला पल्ला हमारा उतना ही रहेगा, हमें बैक वाले पल्ले से कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। हमारा बैक वाला पल्ला कितना आना चाहिए, तेईस है तो यहाँ पर हमारा पच्चीस होना चाहिए, तो यहाँ पे हम पच्चीस इंच का घेरा नापेंगे तो इस साइड से हम इसको इस तरीके से नापेंगे, चौदह आ रहा है ना, यहाँ पे हमारा आना चाहिए साढ़े बारह, यानी टोटल तेरह मार्जिन के साथ। तो देखिए दोस्तों इस जगह निशान रखना है, इस जगह से साढ़े बारह तो तेरह का निशान ऐसे लगा देंगे। ध्यान से देखना दोस्तों ये चीज़ को बहुत ज़्यादा। और इसको हम टोटल आप ऐसे भी कर सकते हो, तीन इंच घेरा बढ़ रहा है ना आपका, तो इसको सिंपल ऐसे रखो दोस्तों, डेढ़ इंच पे निशान लगाओ, तीन इंच आपका कम हो गया घेरा, इसको बिल्कुल सिंपल ऐसे करके निशान लगाओ ऐसे, ये निशान लग गया। यहाँ पे हम पल्ले को थोड़ा उठा लेते हैं, जितना उठाना था हमें, इसको भी ठीक कर लेते हैं। अब इसके बाद दोस्तों इसी जगह से हम इस घेरे को इस तरीके से घुमाते हुए दोस्तों यहाँ पे मिला देंगे।
अब दोस्तों कटिंग करेंगे हम इस घेरे पे, ठीक है। इस घेरे पे कटिंग कर देंगे तो दोस्तों हमारी ये कंप्लीट जो है कटिंग हो जाएगी। और ये चीज़ मैं कटिंग करके ना आपको खुद की बना के नेक्स्ट वीडियो में पहन के दिखाऊंगा, आप इसकी फिटिंग देख लेना। अगर टाइट होगा, जाहिर सी बात है अगर टाइट होगा तो मैंने टाइट फिट घेरे का नाप लिया, आपको थोड़ा लूज़ रख लेना है। अगर आपको मे भी लगता हो कि यार ये घेरा थोड़ा सा कम है तो आप इसको थोड़ा सा एक इंच आधा इंच और बढ़ा लें और रख दें, लेकिन कस्टमर की चॉइस के ऊपर होगा। इस चीज़ में आप गारंटी बिल्कुल ही मत लेना, अगर आपने गारंटी ली तो ये चीज़ आपको भरनी पड़ेगी, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब देखिए मैंने इसको कटिंग किया, अब ये घेरा हमने तीन इंच कम कर दिया तो हम यहाँ पे सीधा इस तरीके से कटिंग करते हुए जाएंगे और इसको यहाँ पे दोस्तों इस तरीके से मिला देंगे। ये हमने आधा इंच छोड़ के कटिंग करना है। यहाँ वाला फ्रंट वाला फिक्स कटिंग होता है, बैक में डेढ़ इंच के बाद हम आधा इंच बढ़ा के कटिंग करते हैं। और अगर आपकी फिक्स कटिंग करने की आदत है तो पहले से पहले दो इंच पे निशान लगा के पूरे निशान पे कटिंग कर सकते हो। ये आपकी अपनी अपनी चॉइस है। मैं इसलिए निशान नहीं लगाता क्योंकि मुझे मालूम है कि अगर मैं दो इंच का निशान लगाऊंगा फिर भी मैं आधा इंच बढ़ा के काटूंगा, मेरी आदत बन चुकी है, इसलिए मैं डेढ़ इंच करने के बाद जो है कटिंग करता हूँ। यहाँ पे कट लगा दिया। अब दोस्तों हमारा ये वाला मार्जिन बचता है और इस तरीके से दोस्तों हमें यहाँ पे कटिंग करनी है। ये देखें ये हमारी कटिंग होगी। इसी तरीके से दोस्तों लंबाई में हम जो भी कपड़ा हल्का फुल्का निकलेगा इसको कटिंग करके हटा देते हैं और यहाँ पे हमारा साइड में कट आ जाएगा फोल्ड के लिए। अगर आपको यहाँ पे साइड में कट चाहिए तो यहाँ से आप एक दो इंच ऊपर करके कट का भी निशान लगा सकते हो। तो दोस्तों देखिए ये हमारी कटिंग हो चुकी। अब बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, बेल्ट हमारी साढ़े अट्ठारह तैयार चाहिए, हमने नाप लिख लिया। लंबाई साढ़े पंद्रह चाहिए, हमने नाप लिख दिया। अब इसमें आपका मेजरमेंट खो भी जाएगा ना तो भी आप इसके मेथड के हिसाब से बना दोगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए पूरी pant cutting हो चुकी है। इसमें आप साइड जिप भी बना सकते हो, लेकिन मैं इसमें आगे बेल्ट पीछे इलास्टिक वाला बनाऊंगा। तो दोस्तों इसकी जो स्टिचिंग है मैं स्टिचिंग करके आपको इसके आने वाली वीडियो में फिर आपको ये पहन के दिखाऊंगा। प्रेस करने के बाद आप देखना इसकी कैसी फिटिंग आती है, तो आपको खुद पता चल जाएगा कि हम कैसा काम आप लोगों को सिखाते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना।